मैं बालक राम बहुत आज दिल्ली के सविधान दिवाद समारों में उपस्तित हैं SM News का मैं हार्दी के मिदन करता हूं कि उन्होंने एक मुहीम जो चलाई है देश में जातीबाद के खिलाप जातीबाद का जो एक डीमक की तरह जो देश में जो एक देश को कमजोर करने का जो एक सदियंत्र है उसके खिलाप जो SM News ने अभियान चलाया है मैं उसके लिए SM News का धन्यवाद करता हूं जैसा कि मैं बताना चाहूंगा कि देश में ऐसी एक विवस्ता इस्तापित की हुई है कि व्यक्तिक कितना ही गुनकानी क्यों नहीं हो जो बिल्कुल मानवता को तार तार करती है और जिस कारण आज हमारा देस इतनी कमदोरी में है मैं समझता हूँ कि परतिक देश का परतिक व्यक्ति इस रोग से मले कि कहते हैं कि इसको मले ऐसा गंबीर जातिवाद के जहर है उस जहर से हर व्यक्ति से पेडित है और जो भी व्यवस्ता में इस बरुआने का जो काली के जा रहा है वो केवल एक मनुवाद के दूबारा इस् सबस्क्राइब आप देखे इंसान इंसान होता है इंसान की दो जाती होती है उसके बावजूद भी इन्सानों को हजारों की संख्याब हजारों की सेनी में बाटकर इस देश को कमजूर करने की सित्री देश में बनाई भी है और आज अगर आप देखेंगे देश को सविधान जो लागू हुए सतर साल हो गए है भारतिय सविधान में जाती की कोई व्यवस्ता नहीं है लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप व्यवारिक्ता में देखेंगे कि लोग जाती वाद को छोड़ नहीं रहे हैं जाती वाद के माहौल में जकड़े हुए हैं जिस कारण रोज हजारों की संक्या में मला इतने जगन अपराद होते हैं वो के वल जाती कारण होते हैं और जो जानवूज के अपरादी होते हैं वो बचाय जाते हैं एक जाती के दौहाने से तो यह देश में एक ऐसा जहर है जिस जहर को मिटाने के लिए SM News ने एक मुहिम चलाई है मैं इस मुहिम के लिए SM News का बहुत बहुत आभार विक्त करता हूं और साथ मैं एक अपेल भी करूँगा कि इस मुहिम को देश इस तरप नहीं देश में जगए जगए जाके कलक करके इसको इंटरनेशनल लेवर बनाए जाए ताकि देश से जातिबात का जहर खतम किया जाए अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले